हेलो फेंट्स आज मैं आपके लिए एसस का टन का यह बैट लाया हूँ तो बिना कोई टाइम वेस्ट करें चलिए इसको इसकी अन्वोक्सिंग स्टार्ट करते हैं तो जैसे कि आप देख सकते हैं यह एसस का टन का यहां पर लिखा हुआ है वर्चू एसस्टन वर्चू बैट है इसका यह मोडल है वर्चू और यहां पर इंग्लिश विलो बैट है प्रिमियम इंग्लिश विलो लिखा हुआ है जो आप देख सकते हैं और यहां पर टन का यह अगर आपको इसके बारे में कुछ भी जानना है तो आप इसको गूगल पर लिख सकते हैं अगर आप यह लिखेंगे तो यही बैट आपको वहां पर दिख जाएगा और आप वहां से सारी डीटेल्स ले सकते हैं तो यहाँ पर मैंने इसको डिरेक्ट भी नएाब yeah इसको मैंने दो ही दिन हुए लिए और यहाऍँ नएग है पर यह निया क्या निया ही है पर मैं कोई भी बैट लेता ओं तो बह inn demás artillery लेते हैं उससे पहले उसका था अक्बाद नौगिं कड़कर देख अ कि सबाट यहीए इन कुछ खराब कुछ गलती हैं तो मैं इसको वापस कर देता हूं इस वज़े से मैं डिरेक्ट आपको अन्वोक्सिंग नहीं दिखाता हूं अपना को एक बार यूस करकर आपको दिखाता हूं बैट तो यह अभी बस दो ही दिन हुए और एकी दिन मैं इसकी नौकिंग कर पाया है कि जिससे अगर इस पे टो पे बॉल आए तो यह तूटे ना इधर से इसको आप भी बनवा सकते हैं अगर आपका मन है तो वैसे मैं हर बैट में बनवा देता हूं पहले इसे कि अगर यह तूटे ना यहां से यहां से क्योंकि अगर आप टो पे बॉल लेंगे तो चांसे तो मुझे थोड़े मोटे handle से खिलने में अच्छा लगता है तो मैंने इसमें ग्रिप इसमें इक double grip चड़वा दिये हैं तो मैं इसको थोड़ा से नीचे उतार के पूरी तो मैं निकाल सकता है क्योंकि या पे रखिये टेप लगा हुआ है से नहीं निकाल पाऊंगा पर जितनी निकल सकती है तो मैं इसकी और इजनल ग्रिप आपको दिखाता हूं अगर आपको ओर इसे दिखनी है तो आपको मैं बताये थो ना गूगल पर आप सर्च कर सकते हैं इस बैट का नाम एसेस्टन वर्चू प्रेमियम इंग्लिश विलो तो आपको इसकी ओरिजिनल ग्रिप भी दिख जाएगी तो मैं दिखाता है एक से यह देखिए मैंने इस ग्रिप को नीचे कर दिया और यह इसकी ओरिजिनल ग्रिप देख इसके लिए आपके तकतला है इसको मैंने जब एक सके मैं इसकी ग्रिप वापस हो तो चलिए आगे हम देखते हैं यहाँ पर भी एक स्टिकर दिया गया है वही एससिस्टन के जिते भी अब बैट देखेंगे उसमें सभी मैं इसा ही लोगो मिलता है कभी वो चेंज करता ही हमेशा सेम लोगो आपको मिलेगा यहाँ पर 10 लिखा रहेगा ब्लैक से नीचे वाइड बैग्राउंड और इसके मैंने यहाँ पर साइड में वह भी लगवा लिया है इसमें इंगलिश टेप की इसका एज एज में अगर कोई भी बॉल आए तो उसको कुछ एज इसके टू है 1,2,3,4,5,6,7 इसमें 7 grains है टोटल बढ़िया बैट है इसके 7 grains है मैंने लिया था इसको इसको तो मैंने शॉप से लिया है पर अगर आपको अनलाइन लेना है तो मैंने आपको बता दिया है गूगल पर आप लिखेंगी यह तो यह आ जाएगा और सबसे में बात इस बढ़िया इसको मैने जब नॉकिंग करी तो यह वैसे ही यह ready to play रहता है इंग्लिछ विलो अप जितने भी लेंगे प्रीमियम इंग्लिष विलो अंग्लिश है पर सारे बैट रेडिट उ प्ले रहते हैं पर मैंने इक बार नॉकिंग कर दimentos बढ़िया था यह का वेट Might Đू देखाते हैं सब्सक्राइब देख सकते हैं कि अच्छा आ रहा है इसे इस दम मेडल पर मैं ले रहा हूँ बॉल भी अच्छी है तो देखे आपके मेडल आई अच्छी बॉल होईगी तो बहुत बढ़िया बैट है बहुत बढ़िया जाता है इसे शॉट मैंने खेले हैं इसे नौकिंगी में इतना अच्छा चला था तो आप समझ सकते हैं मैच में क्या चलेगा और आपको अभी मैंने साइन सुनाई भी बैट की कि ती अच्छी आ रही थी बॉल से जब लड़ राता बॉल भी अच्छा है ए यहां पर भी एक लोगो आपको दिख सकता है यहां साइड में भी हमेशा ही देते हैं यहां पर भी है इसस वाला तो चलिए आपको अगर कैसा बैट लगा कमेंट करिये और जित्ते भी मैं उन्हें आसता अभी तक वीडियो बनाएं बैट के आपको सबसे अच्छा कौन सा बैट लगा और इस बैट में आपको क्या सबसे चीज लगी प्लीस कमेंट करके बताईएगा नीचे कमेंट बॉक्स में और फिर आद इसको वीडियो को लाइक कर दिएगा और अगर आप मेरे चैनल पर नहें तो चैनल सब्सक्राइब कर दिएगा तो चलिए मिलते हैं इसक आपके लिए बाई बाई